राजस्थान में सरकारी स्कूलों में लेवल एक और लेवल दो के रिक्त पदों को भरने के लिए शिक्षा विभाग ने बत्तीस हजार पदों की भर्ती की विज्ञप्ति जारी कर दी है, जिसके तहत प्राथमिक और उच्च प्राथमिक के साथ ही विशेष शिक्षा के पदों पर आवेदन मांगे गए हैं। लेकिन अब तक REET की पात्रता प्राप्त करने वाले 11 लाख से अधिक अभ्यर्थियों को पात्रता प्रमाण पत्र नहीं मिल पाए हैं, जिसको लेकर अब छात्र भी असमंजस की स्थिति में है। दरअसल राजस्थान में 26 सितंबर को REET का आयोजन किया गया था। इसके बाद आनन फानन में बोर्ड ने 36 दिनों में ही REET का रिजल्ट भी जारी कर दिया, जिसमें ग्यारह लाख चार हजार दो सौ सोलह अभ्यर्थी पात्र हुए थे। इसके बाद बोर्ड ने बत्तीस हजार पदों पर भर्ती का ऐलान किया, जिसके लिए 10 जनवरी से आवेदन की प्रक्रिया भी शुरू हो रही है। लेकिन अब तक बोर्ड ने पात्र अभ्यर्थियों को पात्रता प्रमाण पत्र जारी नहीं किए हैं, जिसकी वजह से 10 जनवरी से शुरू होने वाली भर्ती प्रक्रिया में अभ्यर्थी शामिल नहीं हो सकेंगे। बता दें कि रिजल्ट जल्दी जारी होने से बी एड सेकेंड ईयर की पढ़ाई कर रहे करीब एक लाख अभ्यर्थियों के सामने शिक्षक भर्ती से बाहर होने का खतरा पैदा हो गया था, क्योंकि उनके पास REET के परिणाम की तारीख तक बी एड की डिग्री होनी चाहिए थी। हालांकि समय रहते सरकार ने यह मामला संभाल लिया था और उनको शिक्षक भर्ती के लिए आवेदन की अंतिम तिथि तक बी एड की डिग्री प्राप्त करने की छूट प्रदान कर दी थी। वहीं राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अध्यक्ष प्रोफेसर डीपी जारौली ने कहा है कि प्रमाण पत्रों की प्रिंटिंग चल रही है। इस बार अभ्यर्थियों की संख्या ज्यादा थी, ऐसे में इतनी अधिक संख्या में प्रमाण पत्रों की प्रिंटिंग में समय लगता है। फिर भी एक सप्ताह में पात्रता प्रमाण पत्र का वितरण शुरू कर दिया जाएगा। सरकार ने बत्तीस हजार पदों के लिए शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया प्रारंभ कर दी है। इसके लिए आवेदन 10 जनवरी से 9 फरवरी तक भरे जाएंगे। इसलिए अभ्यर्थियों को REET के प्रमाण पत्रों की जरूरत पड़ेगी। भर्ती प्रक्रिया के दौरान एक से अधिक पद की योग्यता या पात्रता होने पर अभ्यर्थी को अलग-अलग आवेदन करना होगा। वहीं ऑफलाइन आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। ऑनलाइन आवेदन के दौरान गैर अनुसूचित क्षेत्र के विज्ञप्ति पदों के लिए अनुसूचित क्षेत्र सहित पूरे राजस्थान और राजस्थान के बाहर के अभ्यर्थी भी आवेदन कर सकेंगे, जबकि अनुसूचित क्षेत्र के विज्ञप्ति पदों के लिए सिर्फ राजस्थान के अनुसूचित क्षेत्र के मूल अभ्यर्थी ही आवेदन कर पाएंगे। गैर अनुसूचित क्षेत्र अध्यापक लेवल एक सामान्य शिक्षा डैश ग्यारह हजार पाँच सौ, गैर अनुसूचित क्षेत्र अध्यापक लेवल एक विशेष शिक्षा डैश चार सौ चालीस, अनुसूचित क्षेत्र अध्यापक लेवल एक सामान्य शिक्षा डैश तीन हजार पाँच सौ, अनुसूचित क्षेत्र अध्यापक लेवल एक विशेष शिक्षा डैश साठ, गैर अनुसूचित क्षेत्र अध्यापक लेवल दो सामान्य शिक्षा डैश तेरह हजार चार सौ बीस, गैर अनुसूचित क्षेत्र अध्यापक लेवल दो विशेष शिक्षा डैश चार सौ पचपन, अनुसूचित क्षेत्र अध्यापक लेवल दो सामान्य शिक्षा डैश दो हजार पाँच सौ अस्सी, अनुसूचित क्षेत्र अध्यापक लेवल दो विशेष शिक्षा डैश पचपन, सामान्य वर्ग, क्रीमी लेयर वर्ग के अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग व राज्य के बाहर के सभी अभ्यर्थी एक सौ रुपये राजस्थान के नॉन क्रीमी लेयर श्रेणी के पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग और आर्थिक रूप से कमजोर।
अभ्यर्थी सत्तर रुपये समस्त विशेष योग्य जन और राजस्थान के अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति सहरिया वर्ग साठ रुपये। रीट भर्ती परीक्षा के अंकों का प्रतिशत रहेगा। भर्ती के लिए आवेदन का आधार सामान्य अनारक्षित डैश साठ अंक, टीएसपी और नॉन टीएसपी, अनुसूचित जनजाति एसटी डैश पचपन, नॉन टीएसपी छत्तीस, टीएसपी, अनुसूचित जाति एससी, ओबीसी, एमबीसी और आर्थिक कमजोर वर्ग डैश पचपन अंक, नॉन टीएसपी और टीएसपी, समस्त श्रेणी की विधवा और परित्यक्ता महिलाएं व भूतपूर्व सैनिक डैश पचास अंक, टीएसपी और नॉन टीएसपी, दिव्यांग डैश चालीस अंक, टीएसपी और नॉन टीएसपी, सहरिया जनजाति डैश छत्तीस अंक, टीएसपी और।